वहीं देश के तमाम शहरों में लोग ईद की नमाज अदा कर रहे हैं और सुख शांति के साथ तरक्की की दुआ भी मांग रहे हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, PM नरेंद्र मोदी और कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने देशवासियों को ईद की शुभकामनाएँ दी और शांति खुशहाली की कामना भी की। जहाँ राष्ट्रपति कोविंद ने ईद की बधाई देते हुए कहा, ये त्योहार दान, बंधुत्व और करुणा में हमारे विश्वास को मजबूत करने का है। वहीं देशवासियों ने इस ईद की बधाई देते हुए PM मोदी ने ट्विटर पर लिखा, ये खास दिन हमारे समाज में सद्भाव, करुणा और शांति की भावना को बनाए रखता है। मैं दुआ करता हूं कि सभी को खुशियां मिले। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने ट्विटर पर लिखा कि ईद मुबारक और ईद उल फितर के शुभ अवसर पर सभी को मेरी शुभकामनाएं।